दोस्तों नमस्कार, निशान टेक्निकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए धन्यवाद, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल शुक्रिया। आज हम बात करने वाले हैं इस एक पार्ट की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी पार्ट होता है एसी सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो मैं इसका पहले आपको नाम बता देता हूँ ये है क्या, ठीक है। ये है फ्रेंड्स रिसीवर ड्रायर। ये मतलब आपकी गाड़ी पे आपने देखा होगा, आपकी गाड़ी में जो एसी कंडेंसर लगा होता है उसके बिल्कुल जस्ट पास में या फिर इधर उधर कहीं भी एसी सिस्टम में आपको लगा मिलेगा, ठीक है। अब ये करता क्या काम है, इसकी ज़रूरत क्यों होती है उस सिस्टम में, ये चीज़ आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर ये ख़राब हो जाए तो आपका पूरा एसी सिस्टम ख़राब हो सकता है। मतलब एसी सिस्टम से जो आपको ब्लोर से जो ठंडी हवा आपको वेंटो के थ्रू मिलती है, अगर ये ख़राब हो जाए, ये उस अपना काम करना छोड़ दे तो आपको ठंडी हवा बिल्कुल नहीं मिलेगी। कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स। तो मैं आपको पहले इसकी वर्किंग बता देता हूँ ये करता क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको बताऊँगा कि इसका फ़ायदे क्या क्या हैं और ये किस चीज़ को बचाता है कि एसी सिस्टम के अंदर क्या ऐसा काम होता है जिसको ये गलत होने से रोकता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, इसके अंदर ना यहाँ पर देखिए ये एक इन लिखा हुआ है, इन, और यहाँ पर होता है आउट, इस तरीके से दो बने हुए हैं, ठीक है। अभी क्या होता है, जब एसी गैस आती है ना हमारे सिस्टम में घूमती है, कंडेंसर से होती हुई आती है, तो एसी गैस इस इन के रास्ते से अंदर जाती है, ठीक है। इसके अंदर क्या है, ये इसके अंदर जो प्लास्टिक का कुछ रबर टाइप, कुशन टाइप होता है, और मान लो एसी गैस के अंदर कुछ बैड पार्टिकल्स या गंदा संदा कुछ गैस के अंदर होके जा रहा है, तो यहाँ से गैस अंदर जाएगी और ये क्या करेगा, उस गैस को पूरा फिल्टर करके अच्छे से उसके अंदर जितनी भी गंदगी है, जितना इससे हो सकता है उसको क्लीन करके आउट के रास्ते से आगे बाहर निकाल देगी, सीधा एक्सपेंशन वाल या अगले जो हाई प्रेशर पाइप है या लो प्रेशर पाइप है जिसमें यहाँ से गैस जानी होती है, ठीक है। तो ओवरऑल कहने का मतलब ये है फ्रेंड्स, ये रिसीवर ड्रायर जो बोतल है ये आपकी गाड़ी का जो एसी सिस्टम है उसके अंदर जो R one thirty four A gas चलती है, और ये आर ट्वेल्व जो होती थी ना पहले, आप पहले गाड़ियों में आर ट्वेल्व जो गैस चलती थी उसको भी, उसके लिए भी लगाया जाता था। इसमें मैं दिखा देता हूँ आपको नीचे, ये देखिए लिखा हुआ है इस पर पहले ही, ये देखिए use only for R twelve, ठीक है, and R one thirty four A, ठीक है, रिसीवर ड्रायर इन और आउट, है ना। तो ये क्या करती है, गैस के अंदर जो भी गंदगी वगैरह इसके अंदर आ जाती है, जो अपनी R one thirty four A हम गैस यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और अब आप ये कहोगे कि यार वो गंदगी आती कहाँ से, होता क्या है, हम क्या करते हैं, अगर हम डीलर पे काम कराते हैं एसी सिस्टम का, तो वो क्या करते हैं, एक्यूरेट जितनी गैस निकलती है उतनी ही वापस वो डाल देते हैं, ठीक है। बट कभी-कभी हम बाहर काम करा लेते हैं और उन लोगों को पता नहीं होता कि एसी सिस्टम में गाड़ी के कितनी गैस होनी चाहिए और कितनी उसमें डालते हैं। वो अंदाजे से क्या होता है, जो मैंने लास्ट वीडियो डाली थी ना, एसी गैस का डब्बा दिखाया था जिसमें साढ़े चार सौ ग्राम मैक्सिमम गैस थी, उसका मैं लिंक आपको डाल दूँगा, वीडियो देख लेना, बहुत आपके काम आएगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसमें क्या होता है, वो अंदाजे से डाल देते हैं जो बाहर काम करते हैं। उसमें क्या होता है, उसमें एक थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि एसी सिस्टम के अंदर प्रॉपर गैस आई भी है या नहीं, ठीक है। अब प्रॉपर गैस, मान लो एसी सिस्टम, ये गाड़ी है सेंट्रो, सपोज that कि सेंट्रो गाड़ी का हमने निकाला हुआ है रिसीवर ड्रायर, और अगर इस गाड़ी के अंदर साढ़े चार सौ ग्राम गैस डलती है और वो जो बोतल मैंने आपको दिखाया था, बताया था उस वीडियो में, उस बोतल में भी साढ़े चार सौ ग्राम गैस रहती है। अगर वो साढ़े चार सौ ग्राम गैस उस गाड़ी में डल गई तो फिर गाड़ी ओके चलेगी, ठीक है, कंप्रेसर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बट होता क्या है, मान लो साढ़े चार सौ ग्राम गैस नहीं डली, ठीक है, या कम हो गई साढ़े चार सौ से या ज़्यादा हो गई, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, जब कम या ज़्यादा हो जाते है उस टाइम पर कंप्रेसर लोड लेना ज़्यादा, लोड लेना स्टार्ट कर देता है और बार-बार ट्रिप मारता है, ठीक है। बाय चांस गैस कम रह गई तो भी वो बार-बार ट्रिप मारेगा, उस पर लोड पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर ज़्यादा हो गई तो घूमता ही रहेगा, लेट ट्रिप मारेगा। उस उस कंडीशन में क्या होगा, पिस्टन के अंदर जो गैस चलती रहती है, कंप्रेसर के अंदर जो चलता रहता है, वो कभी एक टाइम पर आकर गर्म होके उसके अंदर से ब्लैक पार्टिकल्स जो उसके अंदर पिस्टन के अंदर रहते हैं, कंप्रेसर के पिस्टन के अंदर, वो ब्लैक पार्टिकल ख़राब होने लगते हैं और गैस के साथ वो पूरे एसी सिस्टम में घूमते हुए चले चल चले जाते हैं और एसी सिस्टम को एक टाइम पर डैमेज कर देते हैं। और वो पूरा एसी सिस्टम, अगर आपकी गाड़ी में आपने देखा होगा कुछ गाड़ियों में जब हम कंप्रेसर को खोलते हैं तो उसमें से ब्लैक ब्लैक कुछ ऑयल टाइप निकलता है, ठीक है ना, तो वो क्या होता है, वो पूरे एसी सिस्टम में घूम जाता है और उसकी वजह से पूरा एसी सिस्टम ही बदलना पड़ता है। अब एसी सिस्टम में है क्या क्या चीज़ें, रेडिएटर हो गया, सॉरी एसी कंडेंसर हो गया, आरसी बोतल हो गई, ये रिसीवर ड्रायर, ठीक है, एंड अपना कूलिंग कोयल हो गया, एसी कंप्रेसर तो उसी टाइम पे ही ख़राब हो जाता है जब उसके अंदर से वो ब्लैकनेस निकलती है, ठीक है। तो इसका मोस्ट इम्पोर्टेंट काम यही होता है, उस ब्लैकनेस को फ़िल्टर करके या एसी गैस के अंदर कोई भी कमी है, कोई भी गंदगी आ रही है, उसको क्लीन करके गैस को आओ, उसको अच्छी गैस को जो फ़िल्टर करके जो भी उसमें लिक्विड है उसको आगे भेजे और हमें अच्छी कूलिंग मिले। ये कोशिश करता है कि एसी सिस्टम बचा रहे हमारा, ठीक है फ्रेंड्स। बट उस जो ब्लैकनेस जो आती है उसकी वजह से क्या-क्या डैमेज आते हैं और किन-किन वजह से गाड़ी का एसी सिस्टम ख़राब हो सकता है और क्यों बदलना पड़ता है, उसको कैसे क्लीन करना होता है, उसके बारे में मैं अगली वीडियो में आपको पूरा विस्तार से बताऊंगा फ्रेंड्स। बट आज के लिए इतना ही। ये रिसीवर ड्रायर बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो, ये जो रिसीवर ड्रायर है, आपको इसके बारे में समझ में आ गया होगा। टाइम टाइम पे इसको रिप्लेस भी करवा लें तो बहुत अच्छी बात है। तो मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों। Thank you.